दोस्तो बीजेपी ने लगातार तीसरी बार देश में अपनी सरकार बनाई है, यानि कि इंडिये की सरकार बन गई है, ऐसे में दोस्तो अब बजट भी पेख्श होने वाला है, ऐसे में दोस्तो सुत्रों की माने तो मोधी सरकार इस बार आम जनता को कई सारे तोफ़े, TX की सीमा को क्या करने वाली है? TX की चूट कितनी देने वाली है? किन किन चीजों पर TX की चूट मिलने वाली है? तो आप इस वीडियो में बने रहें. आखिर तक आपको केंदर ये बजट से सम्मन्दित कई सारी जानकारियां बजट पेश होने से पहले ही मिल जाएगी. दरसल दोस्तो नरिंद्र मोधी सरकार वित वर्ष 2024 का पूर्ण बजट जुलाई के तीसरे सब तहां में पेश कर सकती है ऐसे में दोस्तो मिडल क्लास और टेक्सपेर्स को राहत मिलने की उम्मीद है राइटर्स के मताबित मोधी 3.0 अपने पहले बजट में 10 लाख सालाना कमाने वाले लोगों के लिए इंकम टेक्स की दरों में कटोदी करने पर विचार कर रही है यानि कि दोस्तो अगर आपकी सालाना इंकम 10 लाख रुपे है या फिर 10 लाख रुपे से कम है तो आपको इंकम टेक्स देने की ज़ुरत नहीं रहेगी इसके लाओ दोस्तो सरकार इंकम टेक्स सेले में भी बदलाओ करने की प्लानिंग कर रही है चुनावी साल होने के चलते वित्त मंत्री निल्मला सिता रमल ने एक फरवरी को फाइनेंशल एर दोज़ार 24-25 के लिए अंतरिम बजट पेश किया था तब वित्त मंत्री ने इंकम टेक्स से जुड़ी कोई बड़ी घुशना नहीं की थी सुत्रों के हवाले से खबर है कि टेक्स चूट की सीमा 5 लाग कर सकती है सरकार दरसल दोस्तों बजट में सरकार यह रहत एक खास सेलरी वर्ग और मिडिल क्लास को दे सकती है वही मनिक अंट्रोल ने सरकारी सुत्रों के अवाले से बताये कि सरकार बजट में इंकम टेक्स छूट की सीमा को 3 लाग से बढ़ा कर 5 लाग कर सकती है यह बदलाओ केवल नई टेक्स रिजीम के तहद रेटन फैल करने वालों पर लागू होगा वहीं दोस्तों नई टेक्स रिजीम में 3 लाग तक की आये अब टेक्स फिरी कर ली जाएगी यानि कि दोस्तों मान लीजिए किसी की सालना इंकम 5 लाग रुपे है नई टेक्स रिजीम में 3 लाग रुपे तक की आये टेक्स फिरी है इसमें भी एक पेच है अगर आप सेलरीड हैं और आपकी कमाई साधे साथ लाख रुपे से एक रुपे भी जादा हुई तो आपको एक रुपे पर नहीं बल्कि साधे चार लाख रुपे पर टेक्स चुकाना होगा यानि कि आपका कुल टेक्स 30,000 रुपे बन जाएगा वैसे दूस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें नई टेक्स रिजीम के तहट इंकम टेक्स सेलेब कुछ इस तरीके से हैं अगर आपकी इंकम 3,000,000 रुपे तक है तो आपको कोई टेक्स देना नहीं होगा 3,000,000,000,000,000 तक 10,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, वहीं दोस्तों पुराने tax regime में income tax के total पांस से लेप थे जिनमें 5 लाग तक income tax फिरी होती थी, ठाही लाग से 5 लाग तक income पर 5 पृतिशत वहीं 5 लाग से 10 लाग तक की income पर 20 पृतिशत tax और 10 लाग से 20 लाग तक की आये पर 30 पृतिशत tax लगता था अभी 10 लाग तक की सेलरी पर सीधे 20% टेक्स लगता है। सरकार इसमें बदलाव कर सकती है, 10 लाग तक की इंकम पर 20% टेक्स घटा कर 10% किया जा सकता है। इसके अलावा 30% वाले टेक्स सेलरेब को बदलने पर भी विचार किया जा रहा है। वैसे दोस्तों कमेंट करके बताईए आपकी क्या राई है, क्या सरकार को 10 लाग रुपे तक की इंकम को टेक्स फिरी कर देना चाहिए या नहीं, या फिर कितने लाग तक की इंकम को सरकार टेक्स फिरी करें। कमेंट बॉक्स में अपनी राइज जरूर दीजिए। साथी दोस्तों गर वीडियो आपको पसंद आजी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें साथी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए धन्यवाद वंदिमातरम जे हिंद जे भारत